हे गाइस, कैसे हो सारे? यकीन करता हूँ कि अच्छे होंगे। सो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आप सबको ईपिक एप्लीकेशन का फुल ट्यूटोरियल देने वाला हूँ। एंड गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको बिल्कुल डिटेल्स में समझाऊंगा कैसे आप सभी ईपिक एप्लीकेशन की सहायता से अपने पिक्चर को एडिट कर सकते हैं। सो आप सब वीडियो को एंड तक जरूर से देखिएगा। एंड गाइस, उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके एंड बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिएगा। तो सबसे पहले गाइज आप सब ईपिक एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिएगा। एंड उसके बाद ओपन करने के बाद आपके सामने में कुछ इस टाइप का नोटिस आएगा। सो दोनों को आपको टिक करके यहाँ से कंटिन्यू वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड उसके बाद आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा। सो जस्ट गाइज आपको यहाँ से स्टार्ट एडिटिंग वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड यहाँ से अलाउ वगैरह आएगा तो आपको अलाउ कर देनी है। एंड गाइज जो भी गैलरी का पिक्चर होगा सभी यहाँ पे ओपन होके आ जाएगा। सो जस्ट जिस भी पिक्चर को आपको एडिट करनी है जस्ट यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेनी है। सो कुछ इस टाइप का लोडिंग लेगा। एंड लोडिंग लेने के बाद गाइज आपको यहाँ से बहुत सारा ऑप्शंस मिल जाएगा। जैसे कि नीचे में देख सकते हो portrait, filter, adjust, effect, sticker, text, brush, background, यहाँ से बहुत सारा आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे। तो सबसे पहले गाइज आपको यहाँ से पोर्ट्रेट वाले बटन में आपको सबसे फर्स्ट वाला बटन स्किन का मिलता है। जस्ट आपको स्किन वाले बटन पे क्लिक करनी है। एंड यहाँ से गाइज सबसे फर्स्ट वाला ऑप्शन यहाँ से ब्लेमिश का है। जैसे ही आप सब ब्लेमिश पे क्लिक करते हैं एंड यहाँ से ये वाला ऑप्शंस को ऑन करते हैं, उसके बाद गाइज जो भी आपका फेस में पिंपल वगैरह होगा ये वहाँ से ऑटोमेटिक गायब कर देगा। जैसे कि आप सब यहाँ से देख सकते हो बिफोर एंड आफ्टर हमारे यहाँ से फेस का पिंपल्स जो है यहाँ से ऑटोमेटिक वन क्लिक में गायब कर देगा। सो उसके बाद गाइज सेकेंड वाला ऑप्शन है स्मूथ का। जस्ट मैं स्मूथ वाले बटन पे क्लिक करूँगा। एंड जैसे ही यहाँ से गाइज इसका ऑप्सिटी को इंक्रीज़ करते हैं आपका फेस यहाँ से ऑटोमेटिक स्मूथ हो जाएगा। आप सब यहाँ से बिफोर एंड आफ्टर भी देख सकते हो जूम करके। एंड सेकंड वाला ऑप्शन तो स्मूथ का हो गया। और थर्ड वाला ऑप्शन गाइज स्किन टोन का है। जैसे मैं स्किन टोन पे क्लिक करता हूँ आपके सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा। तो गाइज आप स्किन का स्किन का कलर भी चेंज कर सकते हो यहाँ से फर्स्ट वाले ऑप्शन से। एंड सेकंड वाले ऑप्शन से आप सब यहाँ से स्किन को ब्राइट कर सकते हो। जैसे कि देख सकते हो जैसे मैं यहाँ से इंक्रीज़ कर रहा हूँ हमारा स्किन और ब्राइट हो रहा है। सो मैं कुछ इतना कर लूँगा। एंड यहाँ से गाइज और भी ऑप्शंस है जो उतना काम के नहीं हैं। तो उसके बाद गाइज यहाँ से ग्लो का ऑप्शंस है, आप सभी इसे इंक्रीज़ कर सकते हो। एंड जैसे ही ग्लो वाले ऑप्शंस को इंक्रीज़ कीजिएगा देख सकते हो हमारे फेस में एक अलग सा ही लाइट आ रहा है। सो अगर आप सब इसे रखना चाहते तो रख सकते हो, वरना आप सब इसे जीरो रख सकते हैं। उसके बाद गाइज यहाँ से स्मूथर का एक और ऑप्शन दिखेगा। जैसे ही आप सब इसे इंक्रीज़ करते हैं यहाँ से भी आपका फेस स्मूथ होता है। जैसे कि आप सब देख सकते हो बिफोर एंड आफ्टर। मैं यहाँ से जूम करके आपको दिखाता हूँ, देख सकते हो सिर्फ वन क्लिक में यहाँ से हमारा फेस को पूरा यहाँ से स्मूथ कर दे रहा है। सो आपको जितना चाहिए स्मूथर अपने हिसाब से रख सकते हो। फिलहाल मैं इसको थर्टी के आसपास रख लूँगा।
एंड उसके बाद गाइज हमारा यहाँ से अगला ऑप्शन है टेक्सचर। जैसे टेक्सचर को आप सब यहाँ से इंक्रीज़ करते हैं आपका फेस में जो है यहाँ से टेक्सचर आने चालू हो जाएंगे। जैसे कि आप सब देख सकते हो पूरा हंड्रेड इंक्रीज़ कर दिया, कितना हमारा फेस में टेक्सचर है। अगर आप सब इसे कम कर देते हो तो आपका फेस का जो है टेक्सचर गायब हो जाएगा। सो आपको जितना चाहिए टेक्सचर अपने हिसाब से रख के एंड नीचे से डन कर सकते हो। सो गाइज़ ये तो रहा हमारा स्किन वाला ऑप्शंस। एंड जो सेकंड में गाइज़ ऑप्शंस है वो मेकअप का है। सो जस्ट मैं यहाँ से मेकअप वाले ऑप्शंस पे क्लिक कर दूँगा एंड यहाँ से guys lips colour, eyebrow colour, eye colour, यहाँ से आई लाइनर, यहाँ से बहुत सारा गाइज ऑप्शंस मिल जाएगा। आप चाहें तो आप सब इसे यूज़ कर सकते हैं। फिलहाल मैं इतना यूज़ करके आपको नहीं बताऊंगा, नहीं तो वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी। फिलहाल आप सब यहाँ से लिप्स का कलर चेंज कर सकते हैं, जैसे जो भी कलर आपको लिप्स पे रखना है आप सब यहाँ से अपने हिसाब से ऑप्सिटी रख सकते हैं या और ऊपर में आपको यहाँ से सेलेक्ट करने के लिए भी दिखेगा, तो आप सब यहाँ से अपने हिसाब से कर सकते हैं। फिलहाल मैं हल्का सा डाल दूंगा लिप्स कलर एंड मैं नीचे से डन कर लूँगा। उसके बाद गाइज आपको अगला ऑप्शन फेस का मिल जाएगा। जैसे ही आप सब यहाँ से फेस वाले बटन पे क्लिक करते हैं आप सब देख सकते हो यहाँ से जैसे ही इंक्रीज़ कीजिएगा आपका फेस यहाँ से छोटा होने लग जाएगा एंड कुछ इस टाइप से कर सकते हो। एंड स्लिम यानी कि फेस को आप सब यहाँ से पतला कर सकते हो, यहाँ से चौड़ा कर सकते हो। यहाँ से बहुत सारा गाइज आपको ऑप्शन मिल जाएंगे जो बहुत ही काम के हैं। एंड बाकी यहाँ से जो है आँख को छोटा बड़ा कर सकते हो, आईब्रोज को भी छोटा बड़ा कर सकते हो, यहाँ से सब आप देख सकते हो। यहाँ से नाक को भी छोटा बड़ा कर सकते हो अपने मुताबिक। सो मैं कुछ इस टाइप से करके एंड मैं नीचे से डन कर लूँगा। यहाँ तो बहुत सारे गाइज ऑप्शंस है, अगर एक एक करके समझाने लगूंगा तो वीडियो बहुत ही लंबी हो जाएगी। फिलहाल मैं इतना करने के बाद मैं नीचे से डन कर लूँगा। उसके बाद गाइज ये एक ठो ऑप्शन है, ये भी उतना काम के नहीं है। उसके बाद पेंट वाला ऑप्शन है, सो आप सब पेंट का का यहाँ से यूज़ कीजिएगा। इसको भी मैं साइड कर लेता हूँ। जो मेन मेन इंपॉर्टेंट ऑप्शन है उसी के बारे में मैं आपको समझाऊंगा। सो मैं इसे भी कट कर देता हूँ। उसके बाद गाइज आपके सामने हेयर का ऑप्शन आएगा। सो इसमें तो गाइज हमारा हेयर नहीं दिख रहा है कैप की वजह से, इसी के इसी के वजह से हमारे सामने कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ रहा है। तो मैं जस्ट यहाँ से कैंसिल कर दूंगा। हेयर वाला ऑप्शन आप सब किसी और पिक्चर में भी यूज़ कर सकते हैं। एंड उसके बाद गाइज आपके सामने यहाँ से रिटच का ऑप्शन आएगा। जैसे ही आप सब रिटच पे क्लिक कीजिएगा यहाँ से फिर से ब्लेमिश का ऑप्शन आ गया। आप सब यहाँ से जो है साइज़ को इंक्रीज़ करके एंड जहाँ भी आपके फेस में पिंपल होगा जस्ट वहाँ पे सिलेक्ट कीजिएगा तो आपका पिंपल यहाँ से ऑटोमेटिक गायब हो जाएंगे। फिलहाल हमारा फेस में पूरा पिंपल गायब है, जैसे कि देख सकते हो यहाँ से हमारा एक छोटा सा पिंपल है, जस्ट मैं इस, इस पे सेलेक्ट किया एंड हमारा पिंपल गायब हो चुका है। सो कुछ इस टाइप से ब्लेमिश का आप सब यूज़ कर सकते हैं। एंड चलिए गाइज़ उसके बाद अगला ऑप्शन मैं जस्ट नीचे से डन कर लूँगा एंड यहाँ से फिर से मैं रिटच में जाऊँगा एंड अगला ऑप्शन है अगला ऑप्शन भी गाइज उतना काम का नहीं है तो मैं इसको जीरो ही रहने दूंगा। एंड उसके बाद स्मूथ का, स्मूथ वगैरह है जो पहले हमने सब यूज़ किया था वही सब ऑप्शन इसमें भी दिया हुआ है, बाकी इसमें कुछ है नहीं। और उसके बाद यहाँ से डिटेल्स वगैरह है जो आप सब अपने पिक्चर में डाल सकते हैं, फेस में डाल सकते हैं। एंड फिर से यहाँ से ग्लो आ गया, फिर से यहाँ से स्मूथर आ गया जो पहले ही मैंने आपको बता दिया था, टेक्सचर भी है, बाकी सब यही है, कुछ और नहीं है ये वाला ऑप्शन में। फ़िलहाल मैं नीचे से इसे कैंसिल कर देता हूँ। उसके बाद गाइज यहाँ से बॉडी का ऑप्शंस आपके सामने आ जाएगा। सो यहाँ से हाफ पिक्चर है तो हमारा इसमें बॉडी तो कहीं है ही नहीं, इसी के वजह से हमारे सामने कुछ इस टाइप का आ रहा, तो मैं इसे भी कैंसिल कर दूँगा। एंड जस्ट गाइज उसके बाद मैं यहाँ से और, और भी यहाँ से बहुत सारा ऑप्शंस है जो उतना काम के नहीं है। उसके बाद आपके सामने कटआउट का ऑप्शन आ जाता है, तो जैसे ही आप सब कटआउट वाले ऑप्शंस पे क्लिक करते हैं यहाँ से ऑटोमेटिक आपका जो भी पर्सन है या जो भी आपका मॉडल है वो उसको यहाँ से और कटआउट कर लेगा। एंड अगर थोड़ा बहुत इधर उधर छूट जा रहा है तो आप सब यहाँ से फिर से फिर से जो किया है यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। एंड अगर इधर उधर हो जा रहा है तो आप सब इसे जो है इरेज भी कर सकते हैं आप अपने हिसाब से, जैसे कि आप सबको मैं बता देता हूँ। जैसे यहाँ से हमारा एक्स्ट्रा पार्ट यहाँ से सेलेक्ट हो गया तो आप सब इसे यहाँ से इरेज कर सकते हैं एंड पिक्चर का जो है यहाँ से बैकग्राउंड कट आउट कर सकते हैं। बाकी इसमें कुछ और नहीं है, तो मैं यहाँ से नीचे से कट कर दूँगा फ़िलहाल। उसके बाद गाइज़ आपको नीचे में फ़िल्टर का ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे ही आप सब फ़िल्टर वाले बटन पे क्लिक कर देते हैं आपके सामने यहाँ से इंटरनेट कनेक्शन मांग रहा है। यहाँ पे बहुत ही अच्छे अच्छे आपको फ़िल्टर मिल जाएंगे। फ़िलहाल मैं फ़िल्टर का यूज़ नहीं करने वाला हूँ, आप सब एक बार ज़रूर से चेकआउट कर लीजिएगा। उसके बाद गाइज़ आपको यहाँ से एडजस्ट का बटन मिल जाएगा। एंड एडजस्ट में गाइज़ सबसे पहले आपको फर्स्ट में क्रॉप का आपको बटन दिखेगा। जस्ट आपको जो भी साइज़ में आपको यहाँ से क्रॉप करनी है आप सब कर सकते हो अपने हिसाब से। फ़िलहाल मैं इसको कैंसिल कर दूँगा। एंड सेकंड में गाइज़ रिमूव का आपको बटन मिल जाएगा, आप सब यहाँ से फ़िलहाल इसको भी मैं कैंसिल कर देता हूँ। एंड उसके बाद आपको यहाँ से सिलेक्टिव का आपको यहाँ से ऑप्शन मिल जाएगा, जैसे जो भी पार्ट आप यहाँ से सेलेक्ट करना चाहते हैं, जैसे कि मैं यहाँ से ये वाले पार्ट को मैं सेलेक्ट करूँगा एंड यहाँ से सेलेक्ट करके उसका यहाँ से ब्राइटनेस वगैरह को इंक्रीज़ कर सकते हैं या कॉन्ट्रास्ट को ऐड कर सकते हैं। मतलब स्नैपसीड में जो सिलेक्टिव टूल है सेम उसी के जैसा ये भी है। सो फिलहाल मैं नीचे से डन कर दूंगा। एंड उसके बाद गाइज आपको एच एस एल का बटन मिल जाएगा, जो लाइटरूम में मिक्स टूल होता है सेम वही। तो सबसे पहले मैं यहाँ से सेकंड कलर सेलेक्ट कर लूँगा ऑरेंज, एंड इसका मैं लुमिनेंस को इंक्रीज़ कर दूंगा ताकि हमारा फेस थोड़ा और वाइट हो सके। एंड बाकी जो हमारे बैकग्राउंड में ग्रीन एंड येलो कलर आ रहा है दोनों का मैं सैचुरेशन को डाउन कर लूँगा। एंड इतना करने के बाद गाइज मैं नीचे से डन कर लूँगा। एंड बाकी और भी जो आपका कपड़ों वगैरह का कलर है आप सब उसका सैचुरेशन वगैरह इंक्रीज़ कर सकते हैं।
एंड चलिए थोड़ा और मैं यहाँ से ऑरेंज कलर का सैचुरेशन को इंक्रीज़ कर देता हूँ ताकि हमारा फेस थोड़ा और रेड दिखे। एंड नीचे से मैं डन कर लूँगा। उसके बाद गाइज़ यहाँ से ब्राइटनेस वगैरह का ऑप्शन है, आप पूरे पिक्चर पे ब्राइटनेस कम या ज़्यादा कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसको जीरो रहने दूँगा। उसके बाद कॉन्ट्रास्ट है, कॉन्ट्रास्ट को आप सब इंक्रीज़ कर सकते हैं पिक्चर में। एंड सैचुरेशन को भी इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो सैचुरेशन को भी गाइज़ मैं इंक्रीज़ नहीं करूँगा, इसको लगभग मैं हल्का कम ही रखूँगा पाँच के आसपास। एंड जो वेब वाइब्रेंस है इसे भी आप सब डाल सकते हो, यानी कि जो भी आपका पिक्चर में कम सैचुरेटेड है वो ज़्यादा सैचुरेटेड हो जाएगा इसको इंक्रीज़ करने के बाद। एंड शार्पिंग का शार्पिंग का बटन है, जैसे ही आप सब इसे इंक्रीज़ करते हैं आपके पिक्चर में यहाँ से शार्पिंग ऐड हो जाएगा। सो आप सब इसे रख सकते हो ट्वेंटी के आसपास जितना आपको चाहिए। एंड उसके बाद हाईलाइट्स है, ग्रेन है, शैडो है। सो हाईलाइट्स को आप सब डिस्क्रीज़ कर सकते हो अगर आपके पिक्चर में ज़्यादा हाईलाइट्स है तो। एंड शैडो को इंक्रीज़ कर सकते हैं अगर आपके पिक्चर में कुछ ज़्यादा ही शैडो है तो। मैं शैडो को ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज़ कर लूँगा। एंड बाकी यहाँ से फेड वगैरह है तो मैं इसको ऑन नहीं करूँगा, इसको मैं ज़ीरो रखने दूँगा। एंड यहाँ से वार्मथ का ऑप्शन है, देख सकते हो यहाँ से आप पिक्चर में कूल या वार्म टोन डाल सकते हैं। फिलहाल मैं इसको भी ज़ीरो रहने दूँगा। एंड उसके बाद गाइज यहाँ से विंटेज है, आप सब यहाँ से पिक्चर के बॉर्डर को हल्का हल्का ब्लैक कर सकते हो इनको, इसको इंक्रीज़ करके। सो मैं इसको भी ट्वेंटी परसेंट इंक्रीज़ कर दूंगा। बाकी कर्व टूल और स्प्लिट टोन है, सो आप सब इसका यूज़ वगैरह कर सकते हैं, मैं इसको उतना यूज़ नहीं करता हूँ। एंड यहाँ से स्प्लिट टोन का स्प्लिट टोन भी यूज़ कर सकते हो, देख सकते हो कुछ इस टाइप का आपको मिल जाएगा। सो इसे भी मैं कैंसिल कर दूँगा। एंड यहाँ से इफ़ेक्ट भी आपको बहुत सारा मिल जाएंगे, जो इफ़ेक्ट भी इंटरनेट से चलेगा। फिलहाल मैं इसको ऑफ रहने दूंगा। एंड बाकी यहाँ से टेक्स्ट वगैरह लिख सकते हैं जो भी आप पिक्चर पे लिखना चाहते हैं। एंड उसके बाद गाइज आपको यहाँ से ऐड फोटोज़ एंड बैकग्राउंड वगैरह का ऑप्शंस मिल जाते हैं। जैसे कि अगर ऐप सब यहाँ से ऐड फोटो का नीचे में ऑप्शन मिल जाएगा, जैसे ही आप सब यहाँ से ऐड फोटोज़ पे क्लिक करेंगे आपका गैलरी का जो भी पिक्चर होगा सभी यहाँ से ओपन होके आ जाएंगे। और जो भी पिक्चर को आप सब ऐड करना चाहते हैं आप सब यहाँ से ऐड कर सकते हो। जैसे कि देख सकते हो कुछ इस टाइप का लोडिंग लेगा। एंड यहाँ से हमारा पिक्चर आ चुका है। बाकी आप सब इसका बैकग्राउंड वगैरह कट आउट कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ से नीचे में कट आउट का ऑप्शन मिल जाएगा। जैसे ही आप सब यहाँ से कट आउट पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस टाइप का लोडिंग लेगा। एंड अभी आप सब देख सकते हो हमारा बैकग्राउंड यहाँ से जो भी हमारा मॉडल है ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो चुका है। एंड जैसे आप नीचे से डन कीजिएगा आप सब देख सकते हो इसका बैकग्राउंड कट आउट हो चुका है। सो कुछ इस टाइप से करके गाइज आप सब ये वाला सभी ऑप्शंस वगैरह का यूज़ कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसको भी कैंसिल कर दूंगा। एंड बाकी यहाँ से फिर ए वन फिल्टर कुछ इस टाइप का ऑप्शंस है, आप सब इसका यूज़ वगैरह कर सकते हैं। एंड बाकी गाइज जो भी यहाँ से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ऑप्शन था सभी के बारे में मैं आपको बता दिया हूँ। सो कुछ इस टाइप से गाइज आप सब भी यहाँ से ईपिक एप्लीकेशन को यूज़ करके आप सब अपने पिक्चर को एडिट कर सकते हैं। सो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। यकीन करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को जोर से लाइक कीजिएगा। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।